हेलो फ्रेंट्स, वेलकम तू माई चैनल, मास्टर माली, आज मैं आपके साथ कुछ अपनी प्लांट्स की शॉपिंग शेयर कर रही हूँ, तो ये मेरा फर्स प्लांट है, कोलियस, बहुत ही प्यारा प्लांट है, और ये कुछ पिंक शेट लिये हुए है, जब बुशी हो जा हैंगी, और इसकी स्वाइल, नॉर्मल गार्डन स्वाइल है, जो कि एक अच्छी बात नहीं है, वेल रेंज स्वाइल होना बहुत ज़रूरी है, कोलियस को वेल रेंज स्वाइल पसंद है, तो ये अगेन कोलियस, ये बहुत ही यूनीक प्लांट है, बहुत ही प्यारा प्ल बहुत ही प्यारा प्लांट है बस Caesarी बहुत ही जरूरी है कि इसकी स्वाइल एक अच्छी स्वाइल बनाई जाullen जोकी मैं आपके साथ शेर करहूंगी रेपोर्टिंग वीडियो में तो नेक्स्ट मेरा फेजरी प्रोटन प्लांट य इसके कलर्स मेरे पास बहुत है और जब मैं जाती हूँ तो एक क्रोटन प्लांट ज़रूर लेके आती हूँ तो इसकी लीव्स मुझे कुछ डिफरेंट लगी और कलर्स भी इसके डिफरेंट है येलो, ग्रीन और ये चॉकलेटी और ये औरेंज है आपको पिंक दिक रहा होगा लेकिन ये एचली में ये औरेंज कलर है और ये बहुत ही प्यारा प्लांट है और ये भी एक वाटर के लिए सेंसिटिव प्लांट है वाटर का बहुत एचली में जितने भी थोड़े से कलर्फुल लीव्स के प्लांट होते हैं वो उन पे वाटर का बहुत ध्यान रखना पड़ता है अगेन मेरा ये क्रोटन थोड़ा ये बिक प्लांट है और इसका इनोंने पिंचिंग भी की हुई है बहुत ही प्यारा प्लांट है और इसके लीव्स पिंक कलर के है और ये देखिए आप ये इनकी पिंचिंग इनोंने किया है तो यहां से थ्री शूट्स निकले हैं तो ये एक अच्छी बात है पिंचिंग करने से प्लांट बुशी होता है तो ये इसकी पिंक लीव्स की वज़़े से मैंने इस प्लांट को बाई कर लिया ये इसमें बहुत सारी अच्छी कलर्स हैं बहुत शेड्स हैं तो जब ये और बुशी होगा तो ये बहुत जादा सुन्दर लगेगा इसकी भी नॉर्मल गार्डन ही स्वाइल है इसकी भी एक पूरी ही मुझे स्वाइल निकाल के चेंज करने पड़ेगी क्योंकि अगर पूरा नहीं निकालते हैं तो ये बहुत मिलब इसमें वाटर लॉगिंग होने के चांसस बहुत बढ़ जाते हैं और प्लांट हमारा मर जाता है तो इसलिए स्वाइल का एक अच्छा मिक्स्चर स्वाइल का होना बहुत ज़रूरी है जो कि मैं आपके साथ शेयर करूगी और ये थी फ्रेंट्स मेरी शॉपिंग और प्लीज अगर आपको मेरा ये वीडियो पसंद आए तो लाइक करिएगा सब्सक्राइब करिएगा और कमेंट करिएगा थैंक यू